मंडी संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कहा है कि जो बेटी भाम्बला अपने घर की नहीं हो सकी वह मंडी की क्या बनेगी। आज वह अपने को मंडी की बेटी बताकर लोगों से वोट मांग रही है। आपदा के समय जिसने अपने परिवार की सुध तक न ली हो वह दूसरों के दुख दर्द को क्या समझेंगी। सुंदरनगर विधानसभा के चरखड़ी, निहरी व डेहर में अपनी चुनावी सभाओं को संबोधित करते हुए विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि भाजपा की प्रत्याशी को मंडी में कांग्रेस के विकास कार्य नजर नहीं आते। उन्होंने कहा कि वह अपनी चुनावी सभाओं में कहती है कि वीरभद्र सिंह व सांसद प्रतिभा सिंह ने इस क्षेत्र में कोई विकास कार्य नहीं किया। उन्होंने कहा कि उन्हें अपना चश्मा बदलने की जरूरत है। मंडी में आईआईटी, मेडिकल कॉलेज व कीरतपुर फोर लेन पूर्व कांग्रेस सरकार व वीरभद्र सिंह की ही then है। उन्होंने कहा कि भाजपा प्रत्याशी को मंडी संसदीय क्षेत्र की कोई भी जानकारी नहीं है। वह तो मुंबई में और अपनी फिल्मी दुनिया में व्यस्त रहती है और चुनावों के बाद भी इसी में फिर से व्यस्त हो जाएंगी।
Bureau report, city channel.